हेलो बच्चों कैसे हो सभी आई होग सभी अच्छ होंगा और अपनी पढ़ाई कर रहोंगे आज के इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे एटम जो कि क्लास 12 फिजिक्स का चैप्टर नमबर 12 भी है इस चैप्टर में हम पढ़ते हैं basically atoms के बारे में ठीक है स्ट्रक्चर वाइस कैसा है देखने में बाहर से कैसा है और यस उसके सेंटर पर क्या होता है तो बाई basic चीजे हम इसमें जानने की कोशिश करेंगे आप अगर इस वीडियो में पहली बार देख रहे हैं तो वीडियो को जो है वह पहले लोग सोचते थे कि atom जो है कोई भी एक let's say ball मान लो आप या फिर कोई भी एक sphere मान लो वह यह मानते थे कि कोई भी sphere है तो atom जो जो है basically कैसा दिखता है sphere की तरह और उसके अदर जो है positive charge भरा हुआ है यह total positive चार्ज भरा हुआ है और उसके बीच में कहीं ना कहीं मालो इलेक्ट्रॉन है वो कुछ इस तरीके से एंबेड़िड है जैसे कि माली जिसे तरबूज में होते हैं उसके बीच ठीक है जिसे तरबूज में उसके बीच फिट होते हैं कुछ इस तरीके से लोग सोचते थे पहले जिसको Plum Pudding Model बोलते हैं Plum Pudding Model नाम निकल के आज जैसे Plum फसे होते है Pudding लाइक सेम ऐसे ही जैसे तरबूज में उसके बेच तो Plum Pudding Model इसको बोलते थे ये Thompson ने सबसे पहले इस तरीके की Model की परिकलपना करे थी तो भाई ये जो Model था ये Almost प्रिकलपना करे थी इसमें उन्हें बोला था कि एक positive charge sphere है और उसके बीच में अलग-अलग-अलग-अलग electron बस होए है जैसे की एक तरबूज में उसके बीच तरीके के Model में क्या दिख़्ता है फिर क्यों इसको accept नहीं किया तो इसको accept इस से नहीं किया क्योंकि ये जो है hydrogen spectrum के ठीक से series को clear नहीं कर पाया बज़े से spectrum होता है जैसे प्रिजम में color pass करते हैं कोई भी light pass करते है white light तो seven color का एक spectrum बनता है बट जैसे ही इसमें कोई पास करेगा तो वह स्पेक्ट्रम एक्टम शो नहीं कर रहा था जो कि रदर फोड का model कर रहा था या फिर आगे चलके जो हम एक्टम बढ़ता है बोर model कर रहा तो यह हमारे पास spectrum नहीं था और साथी साथ रदर फोड का जोई scattering experiment है तो लार्ज scattering एंगिल नहीं इसमें उप्तिन और देसमें तो इससे भी यह किलियर हो गया कि alpha particle scattering जो है इसमें प्रूफ ही नहीं चल रही था तो यह model successful नहीं हो पाया जब यह model successful नहीं हो पाया तो जो गीगर और मास्टन नाम के दो आसोसीएट्स थे जो इसके स्टुडेंट से रदर फोर्ड के उन्होंने लैब में एक experiment किया जिसमें उन्होंने कुछ arrangement किया गोल्ड फॉइल के उपर एक experiment किया तो उससे उन्होंने प्रूफ कर दिया कि भाई यस atom कैसा होता तो चलिए सबसे पहले जान लेता है कि alpha particle scattering जो है दिखने में कैसा था वाई alpha particle scattering experiment की जो कर हम बात करें तो दिखने में वो कैसा हो सकता है देखो ध्यान से देखेंगे अगर हम तो उन्होंने क्या करा कि उन्होंने एक इस तरीके का ले लिए जिसमें से alpha particle release होता है यह alpha particle मतलब helium का nucleus होता है बेसिकली तो यह है क्या देखो इसमें एक lead block के अंदर ताकि बाकी absorb कर ले और सीधा जाने दे और साथ में कॉलिमेटर लगा हुआ है जो beam बनाके उसको सीधा बेह सकता है गोल्ड फॉयल के यह आपको जो पतला सा दिख रहा होगा यह गोल्ड फॉयल है बहुत ही पतली पन्य होती है mm से भी काफी कम समझे लो mm का तो बहुत कम इस तरीके का उन्होंने model जो है तयार किया alpha particle scattering के 10 to the power minus 7 10 to the power minus 7 meter के आसपास की जो गोल्ड फॉयल इन्होंने ली थी तो यह experiment के लिए जब गोल्ड फॉयल ली तो अल्मोस्ट इस से क्या हुआ कि जो alpha particle थे वो इसके atom पे जाके strike कर गए तो atom पे strike कर गए तो हम अगर देखने ध्यान से तो हमें कुछ अगर हम यहां पे एक screen लगा दें इस type की screen obtain करने के लिए तो भाई हम देख पा रहे होंगे कि कुछ जो हमारे पास particles हैं जो सीधे निकल जा रहे हैं भाई alpha particle अगर आएंगे source में source के तुरु तो कुछ तो बिल्कु सीधे ही निकल जाएंगे इस तरीके से इन्होंने एक बोला कि भाई बहुत सारा space 3 है वो सीधे निकल गया atom पे कोई फराख ही नहीं पुरा उसके अलावा इन्होंने एक बात बोली कि वो कुछ ऐसे भी थे alpha particles जो कुछ angle पे scatter हो गए जैसे कि आप देख पा रहे हूं कुछ angle alpha यहां पर theta angle आपको देख पा रहा होगा इस theta angle से जो है उन्होंने एक microscope लगा दिया और उसको zinc sulfide की screen पे डालके यह चेक कर लिया कि वो glow कर यह की नहीं कर रहे है इस पार्ग हो रही है कि नहीं हो रही है इस पार्ग हो यहां पर जो है एक alpha particle strike किया है इसको उन्होंने वैक्यूम चेंबर में ही रखा और ताकि इसमें कोई dust particle ना ठकरा जाए तो उससे उसका रास्ता चेंज हो सकता है तो माइक्रोस्कोप लागे हमने इसको चेक कर लिया और पता लगा लेगी जो स्कैटर्ड alpha particle है वो दिखने में कैसा लगा कि टकराया की ने टकराया कुछ ऐसे भी alpha particle थे जो अपने रास्ते सेम वापस लोड़े यह से आप मैगनेट पे कोई अगर सीधे strike करोगे तो वह वा काने की कोशिश की है तो observation को अगर द्यान से देखो तो कुछ इस टाइप की हमारे पास arrangements से और practically उसमें इसको प्रूफ किया गेगर और मास्ट जो दो scientist है हमारे ठीक है उन्हीं के नाम पे इसको जो है बोलते हैं ठीक है तो alpha particle scattering experiment हमारा इस तरीके से जो नोने देखा तो यहा जादतर जो है वो कम angle पे return हो गए मतलब कम बहुत कम deviate हुए सीधे निकल गए तो सीधे निकल गए मतलब इसके बीच में बहुत सारा space ऐसा है उन्होंने observe कि atom के बीच में जो है एक new place रखा वा बाकी सारा space atom का free है तो यह आज के model की परिकल्पना है बढ़ी atom का जो है structure कैसा होता है यह रधर फोर्ड के थे जो शिश्य है जो हम उसके बोल सकते हैं उसके जो विध्यारती थे तो रधर फोर्ड के नाम पे model जाता है रधर फोर्ड का atomic model atomic structure तो हम इसके बारे में अगर पढ़े तो large scattering angle के लिए graph अगर आप यहां से देखे तो graph आपको क्या बता रहे है चलिए पढ़ लेते हैं कि graph से आपको क्या पता लगा है इनमें घ्यान से देखे तो 8000 में से कोई सा एक ही ऐसा था जो 90 डिगरी पर रिटन हो रहा था अगर इसको हम ध्यान से देखे next slide में तो अगर हम बात करें इन में तो सबसे पहले observations पे इस graph के वह कुछ इस तरीके से जिसे मान लिजे गोल्ड का nucleus है तो आप देख पार होंगे जो alpha particle आ रहे हैं यहां पर अलग-अलग यह कुछ तो सीधे ही निकल जा रहे हैं ठीक है जो सीधे निकल जा रहे है वो काफी दूर है nucleus से तो मतलब उसने बोला कि item के आसपास जो है मतलब item में जो है बहुत सारा space ह खाली बीच में रखा हुआ nucleus और उसके आसपास का जातार space जो है blank है उसमें कोई जगें ही नहीं है तो इस तरीके से उसने idea लगा है और साथी साथ उसने बोला कि जब मान लिजे आपका जो है जो दूर रखे वे जो दूर alpha particle पास हो रहे हैं वो तो बीन a deviate हो निकल जा रह reflections reflection बहुत कम है उनके बीच में क्योंकि वह बहुत दूर से जा रहा है उनके पर बहुत कम effect है nucleus का साथी साथ Q alpha particle बहुत थोड़े से alpha particle को कितने alpha particle एक 8000 में से कोई सा एक ही ऐसा था जो 90 डिगरी से ज्यादा एंगिल पर return हो रहा था बहुत ही कम ऐसे alpha particle थे जो 90 डिगरी से ज 180 डिगरी पे return हो रहा था बहुत कम हैसा था जो return हो रहा था तो इस तरीके के उन्होंने observation की है तीन main observation जो हमारे इस alpha particle is getting experiment की दूर हमने detail में जाने इसमें उन्होंने conclusion क्या निकाला significance क्या है इस result की पहला अगर हम पढ़ने इसको दियान से तो लिखा है as most of the alpha particle pass straight through the foil so most of the space within atom must be empty मतलब उन्होंने proof कि experimentally की जादतर इस space जो है atom के आस पास का वो बिल्कुल खाली है खाली है मतलब महाँ पर कुछ भी नहीं है जो की thomson model बोलता था कि सारे electron सजे हुए है एक तरीके से एक sphere के अंदर positive charge के साथ बट ऐसा कुछ भी नहीं मिला second जो है की explain large angle scattering of alpha particle ज्यादर लंबे चोड़े angle हो के लिए रदरफोर ने suggest कि all the positive charge and the mass of the atom is concentrated in very small region called nuclear उन्होंने nucleus के discovery भी कर ली कि बीच में nucleus है जिसमें positive charge है और ज्यादतर इस पे जो खाली है सारा कसारा mass जो है center पर ही है इसलिए उसको nucleus बोल गया तो इस तरीके से nucleus बता दिया उन्होंने third की nucleus is surrounded by cloud of electrons whose total negative charge is equal to the total positive charge on the nucleus so atom basically neutral है हमारा उन्होंने बोला कि atom basically हमारा neutral है उन्होंने बोल दे कि जितना total positive charge nucleus के उपर है उतना ही सारा मिलाके जो electron है उनके उपर भी ओवराल जो nucleus है हमारा ओवराल जो अटम में वो neutral है zeros पर चार्ड यह कुछ इस तरीके के significance जड़के रहे नेक्स उसने बोला कि रदरफोर्ड मॉडल किया atom का तो क्या explanation क्या निकल के आती है वह किस तरीके से उसने explain किया उसको तो वह explain किया कुछ इस तरीके से जैसे कि nucleus के बारे में बात की जा रही है which is entirely positive entirely मतलब उसके पर सिर्फ positive charge आद है almost all the whole mass concentrated on it ज्यादतर मास उसी के उपर है इसी को उसने नाम दिया nucleus क्या नाम दिया इसको nucleus तो nucleus की discovery का जो credit जाता है वो भी नहीं हो जाता है इन्होंने बोला है कि nucleus का खोज किस ने करी तो rather size of nucleus almost कितना है भी 10 to the power minus 15 का size है जो कि बहुत छोटा है बहुत ही छोटा क्योंकि atom का size होता है वो 10 to the power minus 10 होता है तो यह वन अपॉन 10 की पावर 15 तो इस तरीके से size of nucleus almost जो हमारा 10 की पावर 5 लैस हो गया means हम उसको वन लेक टाइम छोटा मान सकते हैं वन लेक टाइम मतलब इतना छोटा कि आप उससे imagine भी नहीं कर सकते हैं next nucleus जो हमारे पास है nucleus is surrounded by suitable number of electrons इलेक्टाउन से गिरा हुआ है जिसका total negative charge equal है total जी हम discuss कर चुके है whole जो है हमारा atom जो हमारा है पूरा neutral next electron revolve around nucleus in various orbits जैसे की planet revolve करते हैं sun की वैसे इसने बोला कि atom के around भी जो nucleus के अंदर electron revolve करते रहते हैं और centripetal force जो है required करता है उनको revolution कराने के लिए जो की electrostatic force से जुड़े हुआ है ठीक है electron nucleus के बीच में एक electrostatic force काम कर रहा है जो उनको दूर नहीं जाने लिए रहा चिपका कर रखता है atom की within boundaries तो यह हमारा Rutherford model of atom है इसी के बारे में हम इसमें पढ़ रहे हैं कुछ limitations भी पढ़ लेते हैं लिमिटेशन का मतलब है कि इससे ज्यादा यह एक्स पे नहीं कर पाया कैसे बाई electromagnetic theory जो है पस्ट पॉइंट अगर हम पढ़ने ध्यां से electromagnetic theory के according क्या कहती है कि an accelerated charge particle must radiate some electromagnetic energy and an electron revolving around the nucleus is under continuous acceleration towards the center it should continuously lose energy and move in orbit of gradually decreasing radii मतलब electron अगर मालो move कर रहा है अलग-अलग orbits में तो it should decrease its radii जैसे कि आप डागराम में देख पार होंगे यह electron जो पहले यहां था धिरे-धिरे move कर रहा है रेडियस तो चेंज होती जा रही है बढ़ यह explain कर रहे थे कि वह fix orbit में revolve करते रहे थे करते रहे थे बढ़ ऐसा कुछ पाया है नहीं गया the electron should follow a spiral path and finally it should collapse Rutherford model ने इसको explain नहीं कर पाया बढ़ एक्चुल में तो यह हो रहा है वह revolve करता जा रहा है उसके radii होती जा रही है बट हम assume क्या करते है कि वह fix orbit में move कर रहा है क्योंकि energy नहीं निकल रहे है उसके अंदर से next second as the electron spiral invert electron अंदर की तरव spiral है तो उसकी कुछ angular velocity भी होगी उसकी कुछ frequency भी change होगी कुछ उसके अंदर motion भी होगे frequency of emitted light भी change होगी क्योंकि light emit करेगा motion में अलगलग orbit में आ रहा हो energy emit करके आएगा कम energy के साथ आएगा they would emit continuous spectrum instead of actually observed line spectrum तो वह क्या observe करानी कोश्च कर रहे है कि एक spectrum अलग अलग सीरीज के स्पेक्टल सीरीज के बारे बात करते हैं जिसमें हम पढ़ता है रेकेट उस में पढ़ता है इसमें पढ़ते हैं लेम्डा के लिए बॉर बोर मोडल के थुरू तो बोर मोडल फर्दर आ गया और एक्स्पेन कर दिया उसने की और बिट तो कड़ता है वह कुछ एनरजी रिलीस करता है लेकिन अना और बिट में मूव करने के लिए उसी के बाद हम पढ़ता है डिस्टेंस अफ क्लोजेस्ट अप्रोच तो यह सब ची की कोशिश जो कर रहे थे हम पढ़ रहे थे अभी लिमिटेशन डदर फोर्ड मॉडल के और साथ इसाथ हम जो पड़ा एलफा पार्टिकल स्केट्रिंग एक्स्परिमेंट जो आपकी डायग्राम में दिखाई दे रहा होगा तो इस वीडियो में तो फिलाल इतना ही आई हो